नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से आपका हमारे यूटूब चैनल में स्वागत है दोस्तों आज इस वीडियो में हम जानने वाले हैं सीलाजीत के प्रयोग से होने वाले फायदों के बारे में दोस्तों स्वाद में सीलाजीत काफी कड़वा, कसेला, उश्न और वीर्य पोशन करने वाला होता है देखने में ये तारकुल की तरह बहत काला और गाड़ा होता है जो सूखने के बाद एकदम चमकिला रूप ले लेता है इसके सेवन से नकेवल सेक्स पावर बढ़ती है वरन इसके शेरिर पर कई अन्य प्रभाव भी होते है जिनकी सहायता से बुड़ापा दूर रहता है तो चलिए जान लेते ही सिलाजीत के प्रियोग से आपको क्या फाइदा हो सकता है और किन लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए क्या सावधानिया रखनी चाहिए दोसों मदू में स्वपन दोश योन दूरबलता शारिरिक दूरबलता को दूर करने के लिए सिलाजीत का प्रियोग उत्तम माना जाता है सिलाजित उम्र को गटाता है सिलाजित उच्च उर्जा और जेव उत्पादक गुणों से भरपूर होता है जो नई कोशिकाओं को दुबारा बनाता है और पुरानी कोशिकाओं को मेंटेन भी करता है जिससे उम्र कम तिकती है नेश्च दोस्तों ये दिल का भी खयाल रखता है सिलाजित दिल की सेहत के लिए काफी अच्छा होता है दिल के साथ साथ ये रक्त चाप को भी नियंतरित करता है थरड़े दोस्तों पाचन तंतर के लिए सिलाजित काफी फाइदे मन्द होता है सिलाजित शेरिर के पाचन तं जाती है इससे प्रोटीन विटामिन ज्यादा मात्रा में मिलता है सिलाजित के सेवन से किड्नी पेंक्रियाज और थाइराइड ग्लेट भी सही से काम करते हैं यह ब्लड सर्कुलेशन के लिए काफी अच्छा होता है अगला दूस्तों सिलाजित दिमाग की शक्ति वड़ाता ह यह तनाव थकान को मिटा कर नर्वस सिस्थम को मजबूत बनाता है यह यादास्त को तेज बनाता है और ध्यान को कैंद्रित करने में आपकी मदद करता है सिलाजित तनाव को दूर करता है तनाव पैदा करने वाले हार्मोन्स को बैलेंस करता है और शरीर तता दिमा को शां कर सकते हैं इसमें 85% ज्यादा मिनरल्स पाय जाते हैं जो बीमारियों को दूर बगाते हैं और रोग प्रतीरोधक्षमता को बढ़ाते हैं शिलाजित हड्यों में केलसियम बनाकर हड्यों को मजबूत बनाता है नक्सता दोस्तों सिलाजित योण शक्ति के लिए काफी फाइदे मंद होता है सिलाजित पूरुष प्रजनन प्रनाली और कामेच्छा को बढ़ाता है ये नपुसंगता और प्रिमिचूर इजेकुलेशन की समस्या को दूर करता है सिक्रपतन की समस्या को दूर करता है हड्यों की बिमारी को ये दूर रखता है ये हमारे हड्यों में मजबूती भरता है और गठिया और जोडों के दर्दिर से चुटकरा दिलाता है रक्त की शुच्दी करता है तो दोस्तों ये है सिलाजित के कुछ फायदे लेकिन दोस्तों इसके सेवन में कुछ आपको सावधानिया भी बरतनी पड़ती है वो हम आपको बता देते हैं दोस्तों सिलाजित का सेवन दूद और शहध के साथ सुभ सूर्यो दर से पहले कर लेना चाहिए इसके ठीक पाचन के बाद इक बोजन करना चाहिए थार्त 3-4 गंटे बाद बोजन करना चाहिए नेक्स्टे दोस्तो जो मरीज गंबीर गठ्या ग्रस्त है गठ्या की वीमारी से ग्रस्त है उन्हें सिलाजित का प्रियोग नहीं करना चाहिए ऐसे मरीजों को सिलाजित के सेवन से खुन में यूरिक एसिड की मात्रा बढ़ जाने का खत्रा रहता है अगला है दोस्तो गरबावस्ता और स्तनपान करने वाली महिलाओं को इसका सेवन नहीं करना चाहिए और लास्ट है दोस्तो कभी कभी सिलाजित के प्रियोग से एनरजी दिल की धड़कन देज और उल्टी भी हो सकती है तो एक बार आप इसे किसी डॉक्टर की सला के बाद ही